जय हिंद, welcome to Lion Technical Hub. Lion Technical Hub में आपका स्वागत है। I am Lion sir, having 30 years of experience in industry. बच्चों, आज मैं कवर करूंगा जो thermal power plant है। Thermal power plant में air preheater use करते हैं और आपको पता होगा कि air preheater क्यों यूज़ करते हैं। Air preheater हम यूज़ करते हैं जब हमारा जैसे एयर है फर्नेस में, यानी कि जब हम उसको बर्न करने के लिए ऑक्सीजन देते हैं, यानी कोल को बर्न करने के लिए, तो उस जो है एयर का यानी कि टेम्परेचर हमारा थोड़ा रेज होना चाहिए, जिससे कि हमारी एफिशिएंसी है, यानी कि हमारे पावर प्लांट की एफिशिएंसी डाउन ना हो और बर्निंग में काफ़ी हेल्प मिले, राइट। और आप बोल सकते हैं the heat exchanger device which is used to increase the temperature of air before entering into the furnace. It consists of plate और ट्यूब। बेसिकली दो तरह के होते हैं, ये आपके सामने जो है ट्यूबुलर टाइप का है और दूसरा आप जो देख रहे हैं ये जो है आपका प्लेट टाइप है, राइट। तो आइए हम देखते हैं जो आपका ये प्लेट टाइप है, यानी कि जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं यहाँ पर जो है flue gases जो है इंटर हो रही हैं और आपका एयर जो है यहाँ से जा रहा है, यानी कि ये जो ट्यूबलर है, यानी कि ट्यूब नुमा आपका ये आकार आप जो देख रहे हैं, यहाँ से आपका जो है एयर जो है यानी कि कोल्ड एयर यहाँ से इंटर होगी और इस ट्यूब से होते हुए आपकी जब ये बाहर निकलेगी यानी हॉट एयर के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी। हॉट एयर क्यों होगी? क्योंकि इसके सराउंडिंग में आप जो देख रहे हैं जो flue gases हैं, राइट, तो ये आपका जो है flue gases यहाँ से इंटर होगी, राइट, और उस कंडीशन में ये इसको क्या करेगी, गर्म करेगी, राइट। तो ये जब एंड में निकलने से पहले इतना ज़्यादा हॉट हो जाएगा कि जो एयर आपका जो है हॉट एयर में कन्वर्ट होकर के ये आउटपुट जो है इसका निकलेगा, यानी कि इसका आउटलेट जो है, और ये डायरेक्टली आपका जो कोल है, यानी आप जो देख रहे हैं चैम्बर में, वहाँ पर आपका डायरेक्टली जाएगा, राइट। तो इस तरह से जो है आ, आपका जो है इम्प्रूव हो जाएगा thermal efficiency of boiler. ये जो combustion of fuel using hot air improves the furnace temperature and also improves the thermal efficiency of the boiler, right. तो अगर हम इसको ठंडी एयर boiler को देंगे तो एक तो उसका जो टेम्परेचर है वो डाउन हो जाएगा और आपको बर्निंग में भी जो है टाइम लगेगा। तो इसलिए क्या है कि वो जो हम वहाँ पर एनर्जी waste कर रहे हैं, तो हम इसको क्या करते हैं, ऑलरेडी एयर को प्री हीट करके और फिर जो है combustion के लिए हम भेजते हैं, राइट। तो इससे हमारा जो है जो प्लांट है उसका जो है टेम्परेचर डाउन नहीं होता है और बर्न भी काफ़ी आसानी से होता है, राइट, और हमारी एफिशिएंसी इससे इम्प्रूव हो जाती है। <clears throat> Sorry, तो ये तो है आपका ट्यूबुलर टाइप का जो air preheater use किया। और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं प्लेट टाइप का Air preheater use कर रहे हैं। इसमें आप देखेंगे कि आपका इधर से जो है, यहाँ से आप जो देख रहे हैं, ये जो flue gases है, ये flue gases इन हो रही है यहाँ से, और यहाँ से जो है flue gases out हो रही हैं। ये जो आप कलर्ड आप जो देख रहे हैं flue gases out हो रही हैं और एयर जो है आपका अपोजिट में जाएगा, यानी कि नीचे से जो है एयर आपका इंटर हो रही है और ये ऊपर की तरफ जा रही है। यानी आप देखेंगे कि इनिशियली जो हमारा ये flue gases हैं, यानी आप बोल सकते हैं ये जो है आपका flue gases ये है इन है, राइट। तो यहाँ से जो इन करेंगे तो इसका टेम्परेचर काफ़ी हाई होगा और हाई टेम्परेचर होगा क्योंकि यहाँ से जब आपका एयर होगा तो ये कम टेम्परेचर होगा और धीरे धीरे हॉट होते हुए ऊपर जाएंगे, तो इससे क्या होगा, एफिशिएंसी आपकी, यानी कि यहाँ पर आपको जो है एयर काफ़ी हॉट हो जाएगी। और ये इसी तरह से होता है, ये दोनों के डायरेक्शन अपोजिट होते हैं और ये जो हॉट एयर है आपका combustion के लिए चैम्बर में डायरेक्टली दिया जाएगा, राइट। तो ये है आपका प्लेट टाइप जो है। इसमें क्या होता है, ये आप एक तरफ से flue gases रहती हैं और जो बीच में आप जो देख रहे हैं, यानी कि ये जो प्लेट बना हुआ है, यहाँ से जो है आपका एयर जो है पास होता है और दूसरे साइड में आपका flue gases हैं, यानी कि flue gases से सराउंडेड होता है, जिससे कि एफिशिएंसी इसकी जो है आपका combustion के लिए जो है काफ़ी अच्छे से यूज जाती है और टेम्परेचर डाउन नहीं होता है। तो ये है बेसिकली दो तरह के, यानी ये आपका ट्यूबलर टाइप हो गया, प्लेट टाइप हो गया, और कहीं कहीं पर जो हम स्टोरेज टाइप का air preheater भी यूज़ करते हैं। तो टोटल तीन तरह के air preheater होते हैं। और air preheater हम जो है, जैसे आपने इकोनोमाइज़र आपने पढ़ा था, जिसमें हम फीड वाटर को यानी कि उसके थ्रू हम जो है इकोनोमाइज़र से दे रहे हैं और उसके बाद जो है इसको जो है हम भेजते हैं boiler में, ताकि 20% का जो है हमें वहाँ पर बेनिफिट मिल रहा था, यानी कि हमारी एनर्जी सेव हो जा रही थी। उसी तरह से हम एयर को भी जो है प्री हीट करके और जो हमारा कोल है उसके बर्निंग के लिए हम भेजते हैं, ताकि उसका टेम्परेचर डाउन ना हो और जो है यहाँ पर भी हमें एफिशिएंसी अच्छी मिल जाती है, राइट। तो ये है दोनों आपके फंक्शन air preheater के, और इकोनोमाइज़र का भी मैंने जो है वीडियो बनाया है, और जो भी फ्रेंड अभी तक उसको नहीं देखे हैं कृपया हमारे इसी चैनल में आपको मिल जाएगा। और आप जो है lion tiger lion Technical Hub को आप डाल करके और आप जो है देख सकते हैं, राइट। तो आप जो है उसमें lion Technical Hub डालिएगा और जो है आप कोई भी वीडियो आप देख पाएंगे। Thank you very much. यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करें, दोस्तों को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।